यह कहानी है एक भोली टीचर और चालाक स्टूडेंट की। होशियारपुर नामक गांव में एक आरपीएस नाम का स्कूल था, जिसमें एक नटखट चालाक सुहाना नाम की लड़की पढ़ा करती थी, जिसे पढ़ाई करने का बिल्कुल भी शौक नहीं था। सुहाना को शौक था तो खेलने का, कूदने का, मस्ती करने का, शॉपिंग करने का, मेकअप करने का, इसलिए उसका होमवर्क भी कंप्लीट नहीं रहता था और टेस्ट में बहुत कम नंबर लेकर आती थी। एक क्लास में दो दो बार फेल होती थी। लटक लटक कर उसने फिफ्थ क्लास कंप्लीट की थी। अब वह सिक्स क्लास में आ जाती है। <laughs> सुहाना ये तो बता, सिक्स क्लास को तो कितनी बार फेल होकर पास करेगी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि तू फिफ्थ क्लास में दो बार फेल हो चुकी है। यार जब तुझे पढ़ाई करने का शौक नहीं है तो अपने मम्मी पापा से कह देना अपने और शौक पूरे कर। यार ये जो तूने लिपस्टिक लगा रखी है, इसका शेड कितना प्यारा है, कहाँ से खरीदी मुझे भी बताना। यह लिपस्टिक मैंने खरीदी नहीं है, अपने दिमाग से कलर मिक्स कर कर बनाई है। देखा, मेरा दिमाग इन सब चीज़ों में लगता है, पढ़ाई वढ़ाई करना मेरे बस की बात नहीं। मैंने तो मम्मी पापा से बोला था कि मुझे स्कूल नहीं जाना, पढ़ाई नहीं करनी, लेकिन नहीं, पढ़ोगी नहीं तो अपने पैरों पर खड़ी कैसे होगी, शिक्षा ही सब कुछ होती है। बला बला बला, रोज़ाना उनके लाखों सवाल, इसलिए उनके सवालों से बचकर स्कूल आ जाती हूँ। सुहाना तुझे पता है दीप्ति मैम का ट्रांसफ़र हो चुका है। पहले सिक्स क्लास को जो पढ़ाती थी, अब पता नहीं हमारी क्लास को कौन पढ़ाने आएगा। अगर नई टीचर आई तो तेरी तो वाट लगने वाली है, क्योंकि पुरानी सभी टीचर्स तुझे अच्छी तरह से जानती हैं और उन्हें तुझसे डील करना अच्छी तरह से आता है। <laughs> वो सब भी देख लेंगे। मैं फ्यूचर के बारे में नहीं सोचती, मैं आज में जीती हूँ, आज मुझे एंजॉय करना है बस, कल क्या होगा उसकी मुझे कोई फिक्र नहीं। यह देख, मैंने नई आई शेड पैलेट बनाई है, इसके कलर कितने प्यारे प्यारे हैं, अच्छी लग रही है ना? नैना की बर्थडे पार्टी में इसे ही लगा कर जाऊंगी। गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, hello, my name is Varsha, मैं सिक्स क्लास की क्लास टीचर हूँ, यानी कि आप सभी बच्चों की नई टीचर। आज मेरा स्कूल में पहला दिन है। मैं आप सभी बच्चों को जानने की कोशिश करूंगी ताकि मैं अपनी क्लास के सभी बच्चों को समझ सकूं। ओके बेटा, आप खड़े हो जाओ। अच्छा, अपना नाम बताओ और अपने बारे में बताओ, कहाँ से आते हो? <laughs> काव्या, ये हमारी क्लास टीचर है, हमारी क्लास टीचर। यार मैं तुझे भी बता सकती हूँ, ये बहुत ही ज़्यादा भोली भाली सीधी सादी है। जिस तरह से आकर हमसे बातें कर रही हैं और इनकी ड्रेसिंग सेंस तो देख। <laughs> इन्हें तो मैं अपनी उंगलियों पे आसानी से नचा सकती हूँ। बहुत मज़ा आएगा वर्षा मैम के साथ। <laughs> वर्षा मैम के बात करने के तरीके से और उनकी ड्रेसिंग सेंस से सुहाना समझ जाती है कि वर्षा मैम बहुत ही ज़्यादा भोली भाली और सीधी सादी हैं, उन्हें बेवकूफ़ बनाना आसान रहेगा। वर्षा मैम क्लास के सभी बच्चों से उनके नाम, उनके बारे में पूछती हैं और जब सुहाना का नंबर आता है तो वह सुहाना को देखकर कहती हैं, बेटा आप सिक्स्थ क्लास के स्टूडेंट हो, आपको इतना मेकअप और ऐसा हेयर स्टाइल बनाना शोभा नहीं देता। आप एक स्टूडेंट हो, आपको स्टूडेंट की तरह ही स्कूल में आना चाहिए, इस तरह से नहीं। आपको देखकर कोई भी कह सकता है जैसे आप स्कूल नहीं किसी पार्टी में जाने के लिए तैयार हो। कल से जैसे स्टूडेंट आते हैं उसी तरह से आना, ओके बेटा? क्या हुआ, आप रोने क्यों लगी? मैं तो प्यार से समझा रही हूँ। मैम आपकी बात बिल्कुल ठीक है और मैं भी सभी स्टूडेंट की तरह आना चाहती हूँ जैसे सब स्टूडेंट आते हैं, लेकिन मैं क्या करूँ, इस तरह से आना मेरी मजबूरी है। बेटा मैं कुछ समझ नहीं पाई, मजबूरी मतलब कैसी मजबूरी? मैम मैं मेरी नानी की लाडली थी, वह मुझसे बहुत प्यार करती थी और उन्हें मेकअप करने का बहुत शौक था। वह बचपन में मुझे मेकअप करती थी और उन्हें मेकअप में मैं बहुत अच्छी लगती थी। जब उनका आखिरी समय था तो उन्होंने मुझसे वादा लिया कि उनके जाने के बाद मैं हमेशा ऐसे ही सज संवर कर रहूँगी। इसलिए मैम मुझे मेकअप करना पड़ता है उनकी आखिरी ख्वाहिश को सोचकर। सॉरी बेटा, आपकी नानी के बारे में सुनकर दुख हुआ। मरने वालों की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करना चाहिए। चलो ठीक है। इस तरह सुहाना वर्षा मैम को अपनी बातों से बेवकूफ़ बना देती है और बाद में अपने दोस्तों के साथ बहुत हंसती है। ऐसे ही समय बीत रहा था। एक दिन वर्षा मैम सभी बच्चों से कहती हैं, बच्चों आप सभी की नोटबुक चेक करनी है और सिर्फ एक नोटबुक नहीं, हिंदी, इंग्लिश और मैथ तीनों अपना होमवर्क कंप्लीट रखना। कल सभी की नोटबुक चेक होनी है और सभी की नोटबुक पर चार्ट पेपर चढ़ा होना चाहिए, ओके? सुहाना अब क्या करोगी? वर्षा मैम सबकी नोटबुक चेक करने वाली हैं और जहाँ तक मुझे याद है तुम्हारी एक भी नोटबुक कंप्लीट नहीं है, आधा अधूरा होमवर्क है। अब तुम अपना होमवर्क कैसे चेक कराओगी और कल तक इतना सारा होमवर्क कैसे कंप्लीट करोगी? कोई बात नहीं, मैं कल छुट्टी कर लूँगी और वैसे भी मुझे कल छुट्टी करनी है, मुझे पार्टी में जाना है। इतना सारा होमवर्क कौन करेगा, मेरे तो हाथों में दर्द हो जाता है, मैं नहीं करूँगी होमवर्क कंप्लीट, मैं तो छुट्टी कर लूँगी। सुहाना अगले दिन स्कूल नहीं आती और वर्षा मैम सब बच्चों की नोटबुक चेक कर लेती हैं और जो बच्चे स्कूल नहीं आते उनकी नोटबुक कल चेक करने के लिए कह देती हैं। शाम को काव्या सुहाना से मिलती है, तभी सुहाना काव्या से कहती है, काव्या, क्या हुआ? हो गई सब बच्चों की नोटबुक चेक? देखा, मुझे होमवर्क भी नहीं करना पड़ा और एक दिन की छुट्टी मिल गई। घर पर मैंने झूठ बोल दिया था कि मेरी क्लास टीचर की तबीयत खराब है, वो नहीं आएंगी, इसलिए पढ़ाई नहीं होगी। घर पर भी झूठ बोल दिया। देखा, मेरी चालाकियां काम आ रही हैं और मैंने पार्टी में बहुत इंजॉय किया। नहीं बच्चों, होमवर्क तो तुझे कंप्लीट करना ही पड़ेगा, क्योंकि वर्षा मैम ने कहा है जिन बच्चों का आज होमवर्क चेक नहीं हुआ उनका कल होगा। अब क्या तो कल भी छुट्टी करने वाली है? क्या यार, अब मुझे कल भी छुट्टी करनी पड़ेगी। हाँ तो मैं कल भी छुट्टी करूंगी, मुझे नहीं करना होमवर्क कंप्लीट, मैं कल भी छुट्टी कर लूंगी और कोई ना कोई बहाना बना दूंगी। यह देख, तुझे मेरी लिपस्टिक पसंद थी ना, तेरे लिए एक लेकर आई हूँ। सुहाना अगले दिन भी छुट्टी कर लेती है और जब वह तीसरे दिन स्कूल आती है तो वर्षा मैम सुहाना से कहती हैं, सुहाना दो दिन से स्कूल नहीं आ रही हो, सब कुछ ठीक तो है ना? चलो लाओ अपनी नोटबुक, पूरी क्लास में सिर्फ आपकी नोटबुक चेक नहीं हुई, जल्दी लाओ बेटा, नोटबुक चेक करनी है, उसके बाद मुझे प्रिंसिपल मैम के पास भी जाना है। अब क्या हुआ, अब क्यों रोने लगी हो? वर्षा मैम, आपको पता है मेरी मम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती है, मुझे उनकी देखभाल करनी पड़ती है, पढ़ाई करने का तो समय ही नहीं मिलता, सारा समय बस उनकी सेवा करने में ही निकल जाता है। स्कूल के लिए भी किस तरह से समय निकालती हूँ बस मैं ही जानती हूँ, लेकिन मैं अपना होमवर्क जल्दी ही कंप्लीट कर लूँगी जैसे जैसे मुझे समय मिलेगा। अब कैसी है आपकी मम्मी की तबीयत? मैम, दो दिन से मैं इसलिए तो स्कूल नहीं आ रही थी, बहुत ज़्यादा ख़राब है, बस ऊपर वाले से दुआ है कि वह जल्दी ठीक हो जाए। उनकी वजह से मेरी पढ़ाई नष्ट हो रही है, मैं ठीक तरह से पढ़ाई पर ध्यान भी नहीं दे पा रही, लगता है इस साल तो मैं फेल ही हो जाऊंगी। सुहाना बेटा, ऊपर वाले पर भरोसा रखो, आपकी मम्मी जल्दी ठीक हो जाएंगी। जब आपका होमवर्क कंप्लीट हो जाए तो चेक करा लेना, प्रिंसिपल मैम से मैं बात कर लूँगी, क्योंकि आप सभी की नोटबुक प्रिंसिपल मैम के पास जानी है। जाओ अपनी जगह पर बैठ जाओ। सुहाना मगरमच्छ के आंसू निकालकर वर्षा मैम को बेवकूफ़ बना देती है और जब वह अपने डेस्क पर बैठती है तो काव्या सुहाना से कहती है, <laughs> यार तुझे तो फिल्मों में काम करना चाहिए, कितनी अच्छी एक्टिंग कर लेती है। पहले ही वर्षा मैम को यह बता दिया कि तू फेल भी हो सकती है और तुझे होमवर्क भी नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि प्रिंसिपल मैम से वर्षा मैम बात कर लेंगी। वाह बेटा वाह, मानना पड़ेगा तेरी एक्टिंग को, फुल एंजॉय कर रही है वर्षा मैम की वजह से, क्योंकि तुझे भोली टीचर मिल गई। अगर दीप्ति मैम होती ना तो तुझे दाल आटे का भाव पता चल जाता, <laughs> सारी चालाकियां निकल जाती तेरी। <laughs> हाँ यार, वर्षा मैम बहुत ही ज़्यादा भोली भाली सीधी सादी हैं। बेचारियों को झूठी कहानी सुनाती हूँ, दो आंसू निकालती हूँ, मुझ पर यकीन कर लेती हैं। पहले भी मैं अपनी ही मर्जी करती थी, लेकिन टीचर्स की पिटाई खानी पड़ती थी, उनकी डांट सुननी पड़ती थी, पनिशमेंट मिलती थी। लेकिन वर्षा मैम के भोलेपन की वजह से मुझे पनिशमेंट भी नहीं मिलती और सहानुभूति मिलती है, वो अलग। बहुत मज़ा आ रहा है। <laughs> ऐसे ही सुहाना को वर्षा मैम को बेवकूफ़ बनाते बनाते बहुत समय हो जाता है। ऐसे ही एक दिन वर्षा मैम सभी टीचर्स के साथ लंच कर रही थी, तभी निहारिका मैम वर्षा मैम से कहती हैं, वैसे वर्षा मैम, सुहाना स्टूडेंट को संभालना कितना मुश्किल होता होगा आप ही जानती हैं, क्योंकि मैंने उसे फिफ्थ क्लास पढ़ाई थी। पढ़ाई का तो उसे बिल्कुल भी शौक नहीं, कभी अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं करती और फैशन तो इतना करती है जैसे उसे अभी फैशन शो में जाना हो। बेचारी की मजबूरी है फैशन करने की तो। और निहारिका मैम, बेचारी सुहाना तो पढ़ना चाहती है, लेकिन क्या करे, वो अपनी माँ की तरफ से मजबूर है। उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती ना, उनकी सेवा में लगी रहती है। बेचारी, मुझे तो बड़ी ही दया आती है, उसका सारा बचपना ऐसे ही जा रहा है। वर्षा मैम, आप सुहाना के बारे में ही बात कर रही हैं ना? लगता है आपके सीधेपन का उसने फायदा उठा लिया। उसकी मम्मी कोई बीमार वगैरह नहीं रहती, अच्छी खासी हैं, किटी पार्टी में जाती रहती हैं, मेरी मम्मी की दोस्त हैं और उसे पढ़ाई का बिल्कुल भी शौक नहीं है। जब वर्षा मैम को सुहाना की सच्चाई पता चलती है तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा दुख होता है और अगले दिन से वह सुहाना के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करती और उससे होमवर्क कंप्लीट करने के लिए भी कहती हैं। ऐसे ही एक दिन वर्षा मैम सुहाना से कहती हैं, सुहाना, आपको क्या लगता है कि आप यह सब कुछ जो कर रही हैं हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है? नहीं, अपने साथ गलत कर रही हो, अपने भविष्य को नष्ट कर रही हो, अपने भविष्य को बर्बाद कर रही हो। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि एक शिक्षा ही ऐसी पूंजी है जो हमें आसमान की ऊंची बुलंदियों पर लेकर जाती है। अगर आप शिक्षा नहीं लोगी तो आप दुनिया में कुछ बड़ा नहीं कर पाओगी। यह चकाचौंध चार दिन की है, आपको पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए, शिक्षा प्राप्त करनी चाहिए। मैम, मेरा पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगता, मुझे पढ़ाई करने का बिल्कुल भी शौक नहीं है, पढ़ाई बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। मुझे फैशन करना, पार्टियां करना, शॉपिंग करना, मस्ती करना, ये सब कुछ अच्छा लगता है। और सॉरी मैम, मैंने आपसे झूठ बोला, आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आप बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी, मुझे माफ़ कर दो। सुहाना बेटा, आज आप इंजॉय कर रही हैं, किसके ऊपर कर रही हो? अपने माता पिता के पैसों के ऊपर। सोचो अगर कल वो नहीं रहे, उनका बिजनेस नहीं रहा, उनके पास पैसे नहीं रहे, तो फैशन, पार्टियां, शॉपिंग, मस्ती कैसे करोगी? बेटा, मुसीबतें कहकर नहीं आती, इसलिए हमें अपने ऊपर डिपेंड होना चाहिए, दूसरों के ऊपर नहीं। और अपने ऊपर डिपेंड कब होगी? जब आप पढ़ लिख कर कुछ बन जाओगी। एक टीचर होने के नाते मैं आपको ये सब कुछ समझा रही हूँ। बेटा, अभी भी समय है, संभल जाओ, पूरी जिंदगी आपके सामने पड़ी है। वर्षा मैम सुहाना को बहुत ही ज़्यादा प्यार से समझाती हैं। इतनी ज़्यादा प्यार से आज तक किसी भी टीचर ने सुहाना को नहीं समझाया था। यहाँ तक कि उसके माता पिता ने भी उसे कभी यह बातें नहीं बताई थी। सिर्फ टीचर और माता पिता उसे डांट कर मार कर समझाने की कोशिश करते थे। वर्षा मैम की प्यारी प्यारी बातें सुहाना के दिमाग में आ जाती हैं और अगले दिन वह एक अच्छी स्टूडेंट बनकर आती है। बिल्कुल भी उसने मेकअप नहीं किया था और अपना होमवर्क भी कंप्लीट करने की सोचती है।
सुहाना, तू सुहाना ही है ना? यार आज तो तूने बिल्कुल भी मेकअप नहीं किया, एक अच्छी स्टूडेंट बनकर आई है। कहाँ गई तेरी चालाकियाँ? वर्षा मैम को बेवकूफ़ बनाने का कोई प्लान नहीं सूझा, अब तुझे होमवर्क कंप्लीट करना ही पड़ेगा। नहीं यार, अब मैं किसी को भी परेशान नहीं करूंगी। और वर्षा मैम की एक एक बात मुझे समझ में आ गई है। आज तक किसी ने भी मुझे इतने प्यार से नहीं समझाया। अब मैं पढ़ाई करूंगी, पढ़ाई से दूर नहीं भागूंगी। ये सब कुछ मेरे ही फ़ायदे के लिए है। यार मेरा होमवर्क कंप्लीट नहीं है, अपनी नोटबुक मुझे दे दे, मुझे होमवर्क करना है। काव्या और क्लास के सभी बच्चे सुहाना का यह बदला रूप देखकर अचंभित हो जाते हैं कि एक ही दिन में यह परिवर्तन कैसे हो सकता है। सुहाना सभी टीचर्स के पीरियड लेती है, मन लगाकर पढ़ाई करती है और होमवर्क भी कंप्लीट करती है और वह सारा ध्यान बस अपनी पढ़ाई पर ही लगाती है और उसकी मेहनत रंग भी लेकर आती है। सुहाना इस बार सिक्स क्लास एक बार में ही पास कर लेती है और वह सेवन्थ क्लास में आ जाती है। यह देखकर सुहाना को बहुत खुशी होती है और वह वर्षा मैम से कहती है, thank you, thank you so much Varsha ma'am, आप बहुत अच्छी हैं, आपने मुझे सही रास्ता दिखाया। अब मैं इस रास्ते से कभी नहीं भटकूंगी, ये रास्ता कभी नहीं छोड़ूंगी और देखना आपको कुछ बनकर दिखाऊंगी। आपने मेरी ज़िंदगी बदली है, आप बहुत अच्छी हैं। बेटा ऐसे ही मेहनत करते रहना और आपके सपने ज़रूर पूरे होंगे। आप पढ़ाई के साथ साथ अपने शौक भी पूरे कर सकती हैं। मेहनत और लगन इंसान को कुछ भी हासिल करवा सकती है। और हाँ बेटा, मैं सिर्फ एक साल के लिए ही इस स्कूल में थी, अब मुझे जाना होगा और मेरे जाने के बाद किसी भी टीचर्स को परेशान मत करना, ओके? मन लगाकर पढ़ाई करना। वर्षा मैम के जाने से सुहाना को बहुत दुख होता है, वह उनके लिए बहुत रोती है। आज वर्षा मैम की वजह से सुहाना पूरी तरह से बदल जाती है। वह अपने शौक भी पूरे करती है और पढ़ाई को भी पूरा समय देती है और एक अच्छी स्टूडेंट बन जाती है। उसकी सभी चालाकियां ख़त्म हो जाती हैं और वह एक अच्छी स्टूडेंट बनकर पढ़ाई करती है। सुहाना का यह रूप देखकर उसके पेरेंट्स भी बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं।